नमस्कार, मैं हूं पंकज मिश्रा और आप देख रहे हैं N N sports. I P L दो हज़ार बाईस से पहले कौन सा खिलाड़ी रिलीज होगा और कौन सा खिलाड़ी रिटर्न हो जाएगा, इसको लेकर सभी कोई जानना चाहता है। इतना ही नहीं, आईपीएल दो हज़ार इक्कीस में जो आई खिलाड़ी खेल रहे थे उनमें से भी कुछ खिलाड़ियों को छोड़ करके बाकी को भी पता नहीं कि उनकी टीम उन्हें रिटेन करने जा रही है या फिर वो छोड़ दी जाएंगे। ये बात केवल भारतीय खिलाड़ियों के साथ ही नहीं है, दुनिया भर के खिलाड़ी इसी बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि आईपीएल दो हज़ार बाईस का ऑक्शन अब बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। आईपीएल दो हज़ार बाईस के ऑक्शन से पहले ये भी साफ हो जाएगा कि कौन से खिलाड़ी रिलीज़ हो रहे हैं और कौन से रिटेन किए जा रहे हैं। जो खिलाड़ी छोड़ दिए जाएंगे वे एक बार फिर से ऑक्शन पूल में जाएंगे और एक बार फिर उनकी बोली लगेगी। हालांकि इस बार ये भी खास बात है कि जो खिलाड़ी रिलीज़ कर दिए जाएंगे उसमें से भी कुछ खिलाड़ी बिना ऑक्शन के ही ऊंचे दामों पर इधर से उधर हो सकते हैं। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आईपीएल की दो नई टीमें ऐसे तीन खिलाड़ियों को ऑक्शन से पहले ही अपने पाले में कर सकती हैं जो रिलीज़ किए गए होंगे। इस बीच एक ऐसा भी खिलाड़ी है जो पिछले कुछ समय से लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और हर टीम चाहेगी कि उसे अपने साथ रखा जाए, लेकिन सवाल यह है कि क्या वो रिलीज़ होंगे या फिर रिटेन होंगे। आज इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि ये वीडियो आगे बढ़े, अभी के अभी हमारे चैनल एन एन स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दिख रही है उसे प्रेस कीजिए और ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दरअसल इस तरह की बातें कही जा रही हैं कि संजू सैमसन अपनी टीम राजस्थान रॉयल्स के साथ अब नहीं रहना चाहते। हालांकि इस बारे में अभी तक राजस्थान रॉयल्स टीम मैनेजमेंट और संजू सैमसन की ओर से कुछ भी नहीं कहा गया है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में इस तरह का दावा किया जा रहा है कि संजू सैमसन खुद ही अपनी टीम के साथ नहीं रहना चाहते हैं। बड़ी बात यह भी है कि ये खिलाड़ी पर ही निर्भर करेगा कि वो अपनी टीम के साथ रहना चाहता है या नहीं। टीम भले अपने साथ खिलाड़ी को रखना चाहे, लेकिन अगर खिलाड़ी का मन नहीं है तो फिर वो रिलीज भी हो सकता है। संजू सैमसन ने आईपीएल दो हज़ार इक्कीस में अपनी टीम राजस्थान रॉयल्स के लिए शानदार प्रदर्शन किया है। हालांकि टीम बहुत अच्छा प्रदर्शन आईपीएल के दौरान नहीं कर सकी। संजू सैमसन ने Syed Mushtaq Ali ट्रॉफी में जिस तरह का प्रदर्शन किया है उससे हर टीम की नज़र उन पर होने वाली है। संजू ने पिछले छः मैचों में एक सौ तेरह से भी ज़्यादा की औसत से एक सौ तैंतालीस से भी के भी ज़्यादा से स्ट्राइक रेट के साथ रन बनाए हैं। पहले मैच में संजू सैमसन ने तैंतालीस गेंद पर चौवन रन की पारी के लिए, वहीं दूसरे मैच में बीस गेंदों पर ही उन्होंने पैंतालीस रन ठोक दिए थे। इन दोनों बार भी आउट भी नहीं हुए। इसके बाद तीसरे मैच में छः रन बनाकर और चौथे मैच में चौदह रन बनाकर जल्दी आउट हो गए। लेकिन पांचवें मैच में फिर संजू सैमसन का तूफान आया और उन्होंने सत्ताईस गेंद पर नाबाद इक्यावन रनों की पारी खेल दी और इसके बाद उनतालीस गेंदों पर बावन रनों की पारी खेली और इस बार भी वे आउट नहीं हुए। यानी पिछले छः मैचों में से तीन मैचों में उन्होंने शानदार अर्धशतक लगाए हैं और जब भी उन्हें अच्छी शुरुआत मिल गई है, यानी अच्छी शुरुआत करने में वो कामयाब हुए हैं, तो विरोधी टीम के गेंदबाज उनको आउट करने में कामयाब नहीं हो सके हैं। इससे समझा जा सकता है कि वो इस वक्त कितने शानदार फॉर्म में हैं। हालांकि टीम इंडिया में उनका सिलेक्शन अभी तक नहीं हो पाया है। पहले उन्हें टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार इक्कीस वाली टीम में शामिल नहीं किया गया और जब भारत बनाम न्यूजीलैंड सीरीज़ के लिए टीम का ऐलान किया गया तो उसमें भी उनको जगह नहीं मिल पाई।
लेकिन इतनी बात पक्की है कि अगर वे इसी तरह का प्रदर्शन करते रहते हैं तो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जो सीरीज खेली जानी है, जब भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका दौरे पर जाना है, तो उनको टीम में शामिल किया जा सकता है। आपका क्या कुछ कहना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या संजू सैमसन को राजस्थान रॉयल्स के साथ ही रहना चाहिए या फिर उन्हें किसी और टीम के साथ जुड़ना चाहिए? आप अपनी बात हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लेकिन इससे पहले कि ये वीडियो ख़त्म हो, आपको लिए एक बार फिर से बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल एन एन Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए, घंटी बजाइए ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशंस आते रहें। और हाँ, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही नया वीडियो लेकर के हम फिर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।